Hello students, my name is Vipin and I welcome you all to ixamBee. So student, आज की इस वीडियो में हम SSC CGL mains की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए क्वांट और computer के कुछ बेहतरीन एग्जाम ओरिएंटेड कंसेप्ट और क्वेश्चन देखेंगे। जैसे कि आप जानते हैं कि ये जो हमारी सीरीज है ये अल्टरनेट डेज पे चल रही है, यानी कि एक दिन हम आपको इंग्लिश और जीएस का कंटेंट प्रोवाइड कराते हैं और फिर अगले दिन हम क्वांट और computer का कंटेंट आपको प्रोवाइड कराते हैं। तो कल आपको जो है इंग्लिश और जीएस का वीडियो मिला था, उसी कड़ी को कंटिन्यू करते हुए आज हम क्वांट और computer का आपको वीडियो देने वाले हैं जो आपका मेंस एग्जाम को टारगेट करेगा। तो पिछला वीडियो हमने दिया था, उसमें आपने लोगों ने देखा है, काफी सारे लोगों का उसमें जो है अच्छा रिस्पॉन्स आया है। तो उसी को कंटिन्यू करते हुए आज की जो हमारी सीरीज चल रही है टॉप 300 क्वेश्चन की, इसको हम कंटिन्यू करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है कि if X Y plus Y Z plus Z X is equal to zero then find the value of X square upon X square minus Y Z plus Y square upon Y square minus Z X plus Z square upon Z X minus X Y. तो इसको आपको सॉल्व करना है और इसका आंसर बताना है। तो क्या इसकी अप्रोच होगी, देखिए ये अलजेब्रा का हमारा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए एक तो इसकी कन्वेंशनल अप्रोच ये है कि आप इसको जो है इस प्रकार से मॉडिफाइड करें, इस प्रकार से इसका एलसीएम लें, फिर इसको सॉल्व करें कि यहाँ पे आपका एक कंडीशन इस प्रकार से बनेगी कि एक्स वाई वाई जेड और जेड एक्स, तो आप वहां पे जीरो पुट करें फिर सॉल्व करें। लेकिन एग्जाम में आपको कम टाइम में ज्यादा चीजें सॉल्व करनी है, तो इस टाइप का जब बेहतरीन क्वेश्चन आपको सॉल्व करना है तो आपके पास एक कंसेप्ट होता है दैट इज वैल्यू पुटिंग। तो वैल्यू पुटिंग आपको यहाँ पे यूज करना है, तब जाके आप जो है इस कंसेप्ट को, इस क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। तो वैल्यू पुटिंग देखिए, वैल्यू पुटिंग आपको किस हिसाब से करनी है, वैल्यू पुटिंग बेटा आपको इस हिसाब से करनी है ताकि ये हमारा सेटिस्फाइड हो जाए और जो हमारा एक्सप्रेशन है इसकी जीरो बाय जीरो फॉर्म ना बने और इसकी इनफाइनाइट फॉर्म ना बने, दो फॉर्म इसकी ना बने, एक जीरो बाय जीरो और इनफाइनाइट फॉर्म। तो अगर मैं यहाँ पे x को वन पुट करता हूं, y को भी मैं वन पुट करता हूं और z को मैं minus one by two put करता हूं, तो क्या ये इक्वेशन सेटिस्फाइड होगी? तो आप बोलोगे one into one plus y का value one into minus one by two, right, z का value minus one by two है ना, x का वैल्यू वन है और z का value minus one by two है। तो आप यहाँ पे देखेंगे ये हमारा वन हो जाएगा, ये हमारा माइनस वन बाई टू हो जाएगा और ये हमारा कितना हो जाएगा, ये भी हमारा कितना हो जाएगा माइनस वन बाई टू। तो ये minus one by two minus one by two कितना बनाएगा, माइनस ऑफ वन बनाएगा। तो आप देखेंगे माइनस वन से प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, जीरो आ जाएगा। तो इसका मतलब अगर मैं x का वैल्यू एक, y का वैल्यू वन और z का value minus one by two put करता हूं तो इक्वेशन हमारी सेटिस्फाइड हो जाएगी। अच्छा, ये डायरेक्टली आपके माइंड में कैसे क्लिक होगा? ये क्लिक इस प्रकार से होगा कि मैं ये देखता हूं कि यहाँ पे जीरो बाय जीरो फॉर्म ना बने। अगर मैं x को एक रखता हूं तो ये एक बनेगा, माइनस वन बाई टू तो वो थ्री बाई टू बन जाएगा। तो इस प्रकार से हमें रखना होता है, नहीं तो आधे बच्चे इसको जीरो पुट कर देंगे। तो जब आप जीरो पुट कर देंगे तो ये जीरो हो जाएगा। अब ये एक्स वाई का प्रोडक्ट जीरो है तो एक्स वाई का प्रोडक्ट जीरो है तो एक्स वाई भी जीरो हो जाएगा। तो अगर ये जीरो हो जाएगा भाई, अगर आप जेड को जीरो रखोगे तो सारा जीरो हो जाएगा। तो जीरो जब सारा ऊपर जीरो आ जाएगा तो जीरो यहाँ भी जीरो जीरो जीरो, तो फिर आंसर नहीं आ पाएगा ना, पूरी इसकी जीरो बाय जीरो फॉर्म बन जाएगी। तो इस प्रकार से हमें वैल्यू पुटिंग करनी होती है। अब अगर मैं यहाँ पे वैल्यू पुट करता हूं तो एक का स्क्वायर एक, ये हो जाएगा हमारा एक प्लस एक बटे दो आ जाएगा, ये माइनस माइनस है ना, फिर सेम वे में ये एक आएगा और यहाँ पे हमारा एक बटे दो आ जाएगा, one plus one by two आ जाएगा, वाई स्क्वायर हमारा है, प्लस ये हमारा एक बटे चार आ जाएगा जेड स्क्वायर, और one by two plus minus of one. तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे वन बाई फोर आएगा ना, ये वन बाई फोर आएगा, वन बाई फोर। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे हमारा कितना आएगा, यहाँ पे हमारा कितना आएगा, ये वन बाई फोर है, तो ये हमारा देखो ये थ्री बाई टू है, टू थ्री बाई टू है, ये ऊपर जाके ये टू बाई थ्री हो जाएगा, ये थ्री बाई टू है, फ्रैक्शन उल्टी हो जाएगी, टू बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। और ये हमारा थ्री बाई फोर है तो फ्रैक्शन उल्टी हो जाएगी, फोर बाई थ्री हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देखेंगे, आप यहाँ पे देखेंगे ये हो जाएगा ना, आप यहाँ पे आप देखेंगे ये हमारा वन बाई फोर इंटू कितना आ जाएगा, ये फोर बाई थ्री आ जाएगा, ठीक है। तो फोर से फोर कैंसिल हो जाएगा, ये वन बाई थ्री आ जाएगा, सॉरी हमारा ये कितना आ जाएगा यहाँ पे हमारा, ये हमारा वन बाई थ्री आ जाएगा, ये हमारा वन बाई थ्री आ जाएगा। तो आप देखेंगे चार बटे तीन माइनस एक बटे तीन तो कितना आ जाएगा ये थ्री बाई थ्री, और थ्री बाई थ्री हमारा कितना होता है एक। तो एक हमारा इस सवाल का उत्तर हो जाएगा, आप देख पा रहे हैं ऑप्शन वन जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो बहुत बढ़िया लेवल का क्वेश्चन है ये, ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, आपको ये तरीका मालूम होना चाहिए थे, तो आप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है हमारे पास, अगला क्वेश्चन भी अलजेब्रा का ये, इसका डायरेक्ट अप्रोच क्या है, डायरेक्ट अप्रोच इसका ये है भाई कि आप क्या करो, आप तीनों इक्वेशन को जोड़ दो। पहली इक्वेशन ये है, दूसरी इक्वेशन ये है और तीसरी इक्वेशन ये है। अब तीन इक्वेशन है, तीन ही वेरिएबल है, तो वैल्यू पुटिंग तो हम इसमें कर नहीं सकते, तो ये तीनों पॉजिटिव हैं। तो जब तीन इक्वेशन है और तीन ही वेरिएबल है तो वैल्यू पुटिंग संभव नहीं है। अगर number of variable more than number of equation, तो जो हमारे एक्स्ट्रा वेरिएबल है उसको हम अपने अकॉर्डिंग कुछ भी पुट कर सकते हैं, लेकिन इस अवस्था में हम पुट नहीं कर पाएंगे। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें इन तीनों को जोड़ना पड़ेगा। तो जब हम जोड़ेंगे तो a plus B plus C हमारा कॉमन आ जाएगा। अब इस पहली वाली इक्वेशन से खाली यहाँ पे ए मिलेगा, हम ऐड कर रहे हैं तीन इक्वेशन से, दूसरी वाली इक्वेशन से बी मिलेगा और तीसरी वाली इक्वेशन से सी मिलेगा, और इधर की तरफ हमें मिल जाएगा सोलह और चार बीस और ये हो जाएगा हमारा उनपचास, ये हमारा कितना हो जाएगा फोर्टी नाइन, तीनों को ऐड कर दिया। अब आप देखेंगे ये ए बी सी है, ये भी ए बी सी है, तो मैं इसको लिख सकता हूँ ए प्लस बी का A plus B plus C का whole square is equal to forty nine. तो क्या मैं इस बात को ये लिख सकता हूँ कि A plus B plus C का वैल्यू हमारा सात आएगा। अब अगर A plus B plus C का वैल्यू सात आ गया तो इस वैल्यू को आप यहाँ पे पुट कर दो इस इक्वेशन में। तो अगर यहाँ पे पुट हो जाएगी ये तो वैल्यू कितनी आ जाएगी सेवन, ए की वैल्यू चार, यानी कि ए की वैल्यू कितनी आ जाएगी चार बटे सात, कितनी आ जाएगी चार बटे सात। तो ये हमारे ए की वैल्यू आ जाएगी। अब सेम केस आप जो है सेकंड इक्वेशन में करें तो ये कितना हो जाएगा हमारा b into seven is equal to sixteen, तो बी का वैल्यू कितना आ जाएगा सोलह बटे सात।
अब सेम केस आप जो है थर्ड इक्वेशन के साथ करें, so it will be, it will be six C into seven is equal to twenty nine, that means C will be twenty nine by seven, twenty nine by seven. तो आप देख पा रहे हैं हमने ए बी सी का वैल्यू, तीनों का वैल्यू निकाल दिया। उसने हमने क्या, उसने हमसे क्या बोला था कि ए बी एंड सी जो है तीनों क्या है, पॉजिटिव नंबर है। तो ये भी पॉजिटिव नंबर है, ये पॉजिटिव है और ये भी हमारा क्या है, पॉजिटिव है। तो इस प्रकार से आपके एग्जाम में ये अप्रोच होनी चाहिए कि कैसे मैंने जो है इन चीजों को सॉल्व करा। डायरेक्ट आपको देखना चाहिए यार कैसे हो सकता है सवाल, हमें एबीसी का वैल्यू निकालना है। एबीसी का वैल्यू हम तब निकाल पाएंगे जब हमें यहाँ पे एबीसी का वैल्यू मिलेगा, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। तो एक चीज हमें कॉमन दिख रही है एबीसी, तो एबीसी हम कैसे बना सकते हैं, तीनों को जोड़ के, तीनों इक्वेशन को जोड़ के। तो ये चीजें आपको ध्यान होनी चाहिए, तब जाके आप एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। चलिए अगला क्वेश्चन क्या है, एक निश्चित राशि पर चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए यदि ब्याज की दर एक वर्ष के लिए दस परसेंट है और ब्याज अर्धवार्षिक रूप से संयोजित हो रहा है और जो हमारा अमाउंट है मिश्र धन है वो कितना है, तेरह हजार दो सौ तीस रुपए है। कैसे जो है हम इस सवाल को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, हमें कंपाउंड इंटरेस्ट बताना है सर्टेन सम पे, if the rate of interest ten percent. अच्छा ten percent rate of interest क्या है, जो हमारी ये ten percent rate of interest है ना, इधर देखिए आप, ये एनुअल रेट है, एनुअल रेट यानी कि ट्वेल्व मंथ की है ये। उसने हमसे बोला है कि अगर ये हाफ ईयरली हो रहा है तो हाफ ईयरली हमारा कितना होता है, सिक्स मंथ। तो सिक्स मंथ के लिए रेट कितनी होगी, सिक्स मंथ के लिए रेट पांच परसेंट हो जाएगी। सिक्स मंथ के लिए रेट कितनी हो जाएगी, सिक्स मंथ के लिए रेट जो है हमारी पांच परसेंट हो जाएगी। अब देखो अगर रेट पांच परसेंट है, रेट पांच परसेंट और सिक्स मंथ है, तो हमें एक साल के लिए ब्याज बताना है, एक साल के लिए ब्याज बताना है। अच्छा एक साल में सिक्स मंथ के कितने क्वार्टर आएंगे, कितने आएंगे हमारे, कितने टाइम पीरियड आएंगे, दो टाइम पीरियड आएंगे। तो आप ये बोल सकते हो बेसिकली कि हमारा जो रेट ऑफ परसेंट है वो पांच परसेंट है और टाइम हमारा दो साल है। टाइम हम इसे दो साल कंसिडर कर सकते हैं। बेसिकली जो हम परसेंटेज एनुअल, अ, परसेंटेज बताते हैं ना पर एनम, वो हम ईयर के रिस्पेक्ट में बताते हैं। तो यानी कि एक हमारा टाइम स्पान ये हो गया, यानी कि एक समय अंतराल हमारा ये वाला हो गया और एक समय अंतराल हमारा, तो दो समय अंतराल यानी कि हम रेट जब बताते हैं तो ईयर के रिस्पेक्ट में बताते हैं, तो दो साल हम इसे बोल सकते हैं। तो बस अब आपको इसे फर्दर सॉल्व करना था। पांच परसेंट का एक बटे बीस होता है तो बीस से इक्कीस हो जाएगा, ये फ्रैक्शन वाली अप्रोच आप जानते हैं, बीस से इक्कीस हो जाएगा। ठीक है, अब मैं अगर इसको करूं तो ये हो जाएगा हमारा चार सौ, ये हो जाएगा हमारा चार सौ इकतालीस। कितना हो जाएगा, चार सौ इकतालीस। अंतर कितने का है, अंतर हमारा इकतालीस का है। अंतर हमारा कितने का है, इकतालीस का है। हमें कुछ ना कुछ दिया होगा, देखो क्वेश्चन में क्या दिया है, क्वेश्चन में हमें क्या दिया है कि हमारा अमाउंट यानी कि मिश्र धन। अच्छा अमाउंट हमारा क्या होता है, अमाउंट हमारा आप जानते हैं कि जो हमारा प्रिंसिपल होता है और जो हमारी उसमें कंपाउंड इंटरेस्ट होती है। अगर कंपाउंड इंटरेस्ट है तो कंपाउंड इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट है तो सी एस आई। तो इसकी वैल्यू हमें दे रखी है तेरह हजार दो सौ तीस, तो यानी कि ये किसकी वैल्यू है, फोर फोर्टी वन की वैल्यू है। फोर फोर्टी वन की वैल्यू कितनी है, तेरह हजार दो सौ तीस है।
ठीक है, तो हम इसको 21 से 21 बार कट जाएगा ये, है ना। अब 21 से कितनी बार कटेगा, इक्कीस छक्के एक सौ छब्बीस, इक्कीस से तिरसठ और एक जीरो, फिर 21 से कट जाएगा 3 बार, तो 1 की वैल्यू कितनी आ गई यहाँ से, 30 आ गई। अब हमें किसकी वैल्यू बतानी है भाई, हमें बताना है यहाँ पे, आ, फाइंड द सी आई, यानी कि हमें 41 की वैल्यू बतानी है। तो 41 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 41 इंटू थ्री जीरो, तो यानी कि चालीस तीन डेढ़ सौ, एक सौ जीरो आ जाएगा, तीन कम तीन, तीन चौके बारह, बारह सौ तीस हमारा इसका राइट आंसर आ जाएगा, 1230, यानी कि option number 3 will be the most appropriate right answer. तो जब इस प्रकार के आपको क्वेश्चन देखने को मिले तो ये आपकी अप्रोप्रिएट अप्रोच होती है, क्योंकि मेंस में अगर 30 क्वेश्चन आएंगे और हमारे पास सी I S I का क्वेश्चन पूछा गया तो ये नहीं होगा कि सारे क्वेश्चन आपके कठिन होंगे, कुछ आपके आसान क्वेश्चन भी पूछे जाएंगे। ठीक है, तो ये चीजें आपने ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम। अगला भी हमारा सी I S I का है। मैंने बेसिकली दो दो क्वेश्चन लिए हैं मिक्स जो हमारे एग्जाम ओरिएंटेड है। आपको डिफरेंस बताना है सी I S I का 2 साल में दे रखा है आपको डिफरेंस 220 रुपए है। आपसे बोला है कि अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट आपकी 20% है तो आपको प्रिंसिपल बताना है। अच्छा, रेट ऑफ इंटरेस्ट 20% है तो देखिए एक इसका शॉर्ट बताऊंगा अभी आपको, लेकिन अगर रेट ऑफ इंटरेस्ट हमारी 20% है तो इस बात को आप क्या समझते हैं कि अगर हमारी प्रिंसिपल 100 रही होगी, मैं कन्वेंशनल मेथड बता रहा हूं, तो पहले साल का ब्याज, पहले साल का ब्याज, ठीक है, 20% के हिसाब से पहले साल का सीआई और इसका 20%, 20 का 20% यानी कि 1/5 यानी कि 4, यानी कि 1/4। तो यहाँ पे सीआई ये हमारा क्या होता है, ये हमारा एसआई है, ये हमारा सीआई है, ये हमारे पहले साल की बात है, ये हमारी दूसरे साल की बात है। तो आप मुझे बताओ यहाँ पे अंतर 0, यहाँ पे अंतर कितने का है, 4 का। तो टोटल 2 साल में कितने का डिफरेंस आ रहा है, 4 का। इस 4 की वैल्यू कितनी दे रखी है, 220 दे रखी है, यानी कि चार पंजे बीस और चार पंजे बीस, एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी हमारी, 55 आ जाएगी। अच्छा, ये हमने कब लिया है, जब हमने प्रिंसिपल को 100 माना है। हमसे क्या पूछा इसमें, मूलधन, यानी कि 5500 हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो एक तो इसका बेसिक तरीका वो है, एक तो इसका बेसिक तरीका वो है। अब मैं आपको क्या बता रहा हूं, मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं भाई इसमें कि रेट का रेट परसेंट हमारा होता है डिफरेंस, रेट का रेट परसेंट, तो रेट का रेट परसेंट यानी कि 1/5 हमारा क्या है, डिफरेंस है, जो कितना है 220 है। तो आप देखेंगे एक जीरो से एक जीरो कट जाएगी, 2 से कट जाएगी 11 बार, यानी कि एक की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी 55। हमें 100 की वैल्यू बतानी होती है, 100 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, फाइव फाइव डबल जीरो, पचपन सौ। रेट का रेट का रेट परसेंट, तो रेट हमारी 20 है का 20%, एक बटे पांच बराबर दो सौ बीस। ये होता है सीआई और एसआई का 2 साल का डिफरेंस का फॉर्मूला। सीआई और एसआई का 2 साल का डिफरेंस का हमारा ये फॉर्मूला होता है। तो ये चीज भी आप ध्यान रख सकते हैं, बेसिक मेथड तो ये वाला हमारे पास है ही। चलिए अगला देखते हैं, ये क्वेश्चन कौन बनाएगा बच्चा। ये कह रहा है कि ए और बी जो है किसी काम को 18 दिन में कर सकते हैं। A work for 4.5 days and B work for 9.5 days, then half of the work is completed. In how many days B will complete the work. बहुत ही उम्दा कोटि का ये हमारा सवाल है।
यहाँ पे अगर आप देखेंगे आपसे क्या बोल रहा है कि ए जो है अट्ठा, ए और बी किसी काम को 18 दिन में कर सकते हैं। ए और बी जो है किसी काम को कितने दिन में कर सकते हैं, 18 दिन में कर सकते हैं। अब देखो अगले बात हमारे पास क्या लिखी है, A work for 4.5 days. A ने चार, साढ़े चार दिन काम करा और बी ने कितने दिन काम करा, बी ने काम करा हमारा 9.5 डेज वर्क। तो हमारा आधा काम समाप्त हुआ। कितना काम समाप्त हुआ, आधा काम समाप्त हुआ। Then half of the work is complete. अच्छा, अगर मुझे पूरा काम कराना हो भाई, पूरा काम, तो आप बोलोगे सर पूरा काम अगर आपको कराना है तो इसको आप डबल कर दो तो ये पूरा काम हो जाएगा। इसको भी आप डबल कर दो तो ये पूरा काम, नौ अठारह एक उन्नीस, ये भी पूरा काम हो जाएगा। ठीक है, ये भी पूरा काम हो जाएगा। अब मैं क्या बोलता हूँ देखो, अब मैं ये बोलता हूँ कि इस 19 को मैं क्या लिख सकता हूँ, इस 19 को मैं क्या लिख सकता हूँ, मुझे एक हिंट दे रखी है ना यहाँ पे कि ए और बी मिलकर जो है 18 दिन में करते हैं। तो यहाँ पे अगर मैं आपसे खाली ये पूछूँ कि इसका 9 दिन का काम, इसका 9 दिन का काम, बी का 9 दिन का काम, अगर मैं बी का 9 दिन का काम ए के साथ करवा दूँ, बी का मैं 9 दिन का काम ए के साथ करवा दूँ, तो आप ये बोलोगे ए और बी मिलकर कितने दिन में करते हैं, ए और बी मिलकर 9 दिन में करते हैं, ए और बी मिलकर 9 दिन में करते हैं। जबकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये डाटा कितने का है, क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये डाटा है 18 का, है ना। According to the question exact data is nine, eighteen days, then 1 days will be 1 equal to 2 days. और हमें बताना क्या है इसमें, हमें बताना है बी। तो बी आप मुझे बताओ बी का कितना बचा यहाँ पे, बी 10, 10। तो बी जो है पूरे काम को 10 दिन में करता है, तो 10 की वैल्यू यहाँ से कितनी आ जाएगी, 20। और 20 दिन ही हमारा इस सवाल का सही उत्तर होगा। आप अगर आपको कोई दूसरा तरीका आता है इस सवाल को तो आप दूसरे तरीके से भी कर सकते हैं, एक्स वाई लेके आंसर में आपको एक बूंद परिवर्तन देखने को नहीं मिलेगा। जितना इसका आंसर 20 या आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, यही आंसर आपको देखने को मिलेगा 20 हर जगह। ठीक है, तो ये इसका बेस्ट अप्रोप्रिएट सबसे अच्छा तरीका इसका यही है इस सवाल, इस टाइप के सवालों को सॉल्व करने का। आपको चीजें आनी चाहिए, आप जो है इसका यहाँ पे स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। तो मैंने आपको क्या बोला कि ए और बी मिलकर 18 दिन में करते हैं, यानी कि ए कितने दिन में करेगा, ये यहाँ पे दे रखा है ना, ए साढ़े चार दिन में, बी साढ़े नौ दिन में, तो आधा काम समाप्त होता है, हाफ। तो अगर मुझे पूरा करना है तो मैं डबल कर दूँगा इन दोनों का, डबल कर दूँगा भाई मैं, सीधी सी बात है। तो आप बोलोगे बिल्कुल डबल, तो ये 9 दिन में, ये 19 दिन में। तो मैं अगर इसके 9 दिन, बी के 9 दिन अगर मैं ए के साथ करा दूँ तो आप ये बोलोगे कि ए और बी मिलकर 9 दिन में करते हैं, ए और बी मिलकर 9 दिन में करते हैं, जबकि क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये डाटा कितने का है, 18, यानी कि एक की वैल्यू 2 है। तो बी जो है, पूछा आपसे बी अकेला, तो बी 10 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 20 दिन। ठीक है, तो इस टाइप के क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, ये मेंस लेवल का आपका सवाल है। ये। ये कह रहा है कि दो संख्याओं का अनुपात तीन अनुपात पांच है, अगर 9 दोनों संख्याओं में से घटाया जाता है तो अनुपात एक अनुपात दो हो जाता है। तो बड़ा बेसिक सा क्वेश्चन है कि तीन अनुपात पांच है दो संख्याओं का, तो अगर हम इसे कंप्लीट नंबर बनाना चाहिए तो थ्री एक्स और फाइव एक्स, अगर इन दोनों नंबर में से हम 9 घटा देते हैं, दोनों में से हम क्या कर देते हैं, 9 घटा देते हैं, तो हमारा अनुपात ये कितना हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। तो एक इसका ये तरीका है बेटा कि आप इसको क्रॉस क्रॉस मल्टीप्लाई करके जो है इसका आंसर बताओ, क्रॉस मल्टीप्लाई करके, या, या आप इसे क्या करो, मैं आपको बताता हूँ क्रॉस प्रोडक्ट मेथड। देखिए क्रॉस प्रोडक्ट मेथड मैं आपको बताता हूँ, सीपीएम। क्रॉस प्रोडक्ट मेथड क्या होता है कि इनका अनुपात पहले था तीन अनुपात पांच का, जब हमने इसमें कुछ चेंज करा, जब हमने नौ घटाया, दोनों तरफ हमने नौ घटाया, तो ये अनुपात कितना हो गया, नौ घटाने पे ये अनुपात हमारा हो गया एक अनुपात दो, एक अनुपात दो हो गया। तो अब हम इसमें क्रॉस प्रोडक्ट कैसे लगाते हैं, देखिए इसका और इसका आप करेंगे मल्टीप्लाई और इसका और इसका करेंगे आप मल्टीप्लाई, तो तीन दूनी छह और पांच एकम पांच, तो छह माइनस पांच। अब इसका और इसका करेंगे आप आपस में मल्टीप्लाई, तो नौ दूनी अट्ठारह, नौ दूनी माइनस के अट्ठारह, माइनस ऑफ नौ, नौ एकम नौ, यानी कि माइनस के नौ। तो आप जब इसे सॉल्व करेंगे तो एक की वैल्यू यहाँ से कितनी आएगी, माइनस के अट्ठारह और प्लस के नौ, यानी कि एक की वैल्यू हमारे यहाँ से कितनी आ जाएगी, आ, एक की वैल्यू हमारे यहाँ से कितनी आ जाएगी। अच्छा सेम साइन को हम यहाँ पे कंसिडर नहीं करेंगे, एक की वैल्यू हमारे यहाँ पे आ जाएगी नौ, तो नौ तीन सत्ताईस, नौ पंच पैंतीस। अच्छा ठीक है, यहाँ पे थोड़ा दोनों संख्याओं में प्रत्येक में से नौ घटाया जाता है, ठीक है, तो ये छह है ना, तो एक की वैल्यू हमारे यहाँ पे नौ है, ठीक है, एक की वैल्यू हमारी यहाँ पे नौ है, बेसिकली नौ है, तो एक की वैल्यू हमारी यहाँ पे कितनी है, एक की वैल्यू हमारी यहाँ पे नौ है। ये नेगेटिव आ रहा है लेकिन नेगेटिव को आप इसमें कंसिडर नहीं करेंगे, एक की वैल्यू हमारी नौ आ रही है, तो एक की वैल्यू अगर हमारी नौ आ रही है तो हमें बतानी है संख्याएं, तो तीन की वैल्यू कितनी हो जाएगी ट्वेंटी सेवन, नौ तीन सत्ताईस, और पांच की वैल्यू हमारी हो जाएगी पैंतालीस। तो आप नेगेटिव साइन को इसमें कंसिडर नहीं करेंगे। यहाँ से भी आप क्रॉस चेक कर लीजिए, तीन दूनी छह x minus of eighteen is equal to five x and minus of nine. तो भैया आप जब इसे करेंगे तो ये इधर जाएगा, ये इधर आएगा, तो यानी कि x का वैल्यू कितना आएगा, x का वैल्यू हमारा नौ आएगा, x का वैल्यू नौ आएगा। अब आप देख सकते हैं कि तीन का वैल्यू, तीन x का वैल्यू ट्वेंटी सेवन आएगा एंड हमारा जो फाइव एक्स है उसका वैल्यू हमारा कितना जाएगा, फोर्टी फाइव आ जाएगा। तो क्रॉस चेक भी मैंने करके देख लिया है, लेकिन आप जो है ये तरीका आपको आना चाहिए। माइनस नौ और इसका डिफरेंस तो लेते हैं हम, ठीक है, इसमें हम नेगेटिव साइन को कंसिडर नहीं करते, बस आपने ये ध्यान रखना, ये माइनस नौ आएगा ना, माइनस नौ, लेकिन नेगेटिव को हम इसमें क्या नहीं करेंगे, कंसिडर नहीं करेंगे, बस ये आपने ध्यान रखना है। क्रॉस प्रोडक्ट मेथड ये होता है कि हमने इसकी क्रॉस मल्टीप्लाई करनी होती है, एक बार इन दोनों के आपस में, इन दोनों रेशियो की, एक बार इस नंबर से इस रेशियो की, एक बार इस नंबर से इस रेशियो के साथ, ठीक है। तो ये चीजें आपने ध्यान रखनी है। ये क्वेश्चन बताइए आप, इसका आंसर कितना आना चाहिए आपका। If 6% of SP is equal to 8% of CP and 9% of SP is 2 rupees more than the 8% of CP, then what will be the CP of article? बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, कैसे करेंगे हम इसे। देखिए जब इस टाइप का क्वेश्चन आएगा तो ये कह रहा है कि 6% ऑफ Six percent of selling price किसके इक्वल है? आठ percent of CP, eight percent of CP, ठीक है। ऑफ से ऑफ कैंसिल हो जाएगा, परसेंट से परसेंट कैंसिल हो जाएगा। तो मैं आपसे पूछूँ कि एसपी बटे सीपी क्या होगा, तो आप बोलोगे एसपी बटे सीपी होगा आठ बटे छह, आठ बटे छह होगा। लेकिन अब हम कुछ बता नहीं सकते कि क्या यहाँ पे हमें कैसे निकालना है डाटा। लेकिन देखो उसके बाद इसने सॉल्व करने के लिए यहाँ से एक लाइन दे रखी है कि and nine percent of SP is two rupees more than eight percent of CP. तो इसका मतलब हमें इनका फर्दर सॉल्व करना पड़ेगा। तो इसको देखो कैलकुलेशन को आसान करने के लिए मैं सौ से मल्टीप्लाई कर देता हूँ, तो ऊपर आ जाएगा हमारा आठ सौ और नीचे आ जाएगा हमारा छह सौ, ठीक है। तो अब मैं क्या करूंगा, ये कह रहा है कि एसपी का कितना परसेंट, एसपी का नौ परसेंट नहीं eight percent, nine percent of SP है ना, तो इसका नौ परसेंट यानी कि कितना आ जाएगा ये बहत्तर रुपये आ जाएगा, ठीक है। क्या है, दो रुपए ज्यादा है एट परसेंट ऑफ सीपी, तो एट परसेंट ऑफ सीपी यानी कि छह सौ का एट परसेंट, छह सौ का एट परसेंट भाई, तो इसका एट परसेंट कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा। इसका एट परसेंट कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा। एट परसेंट इसका कितना हो जाएगा, फोर्टी एट हो जाएगा। यहाँ पे हमारा डाटा छह रुपए है, छह रुपए यहाँ पे हमारा कितना है, ये छह रुपए है, छह, ये हमारा छह रुपए है ना, ध्यान रखना, थोड़ा मिसमैच हो गया, ये डाटा हमारा छह रुपए है। तो इसका अंतर बताओ मुझे आप, हमारे अकॉर्डिंग जब हमने डाटा पूरा रेशियो में काउंट करा है तो हमारे अकॉर्डिंग ये कितना रुपए कम हो रहा है, कितना रुपए कम हो रहा है, चौबीस रुपए, चौबीस यूनिट कम हो रहा है, है ना। एसपी का नौ परसेंट सीपी के आठ परसेंट से चौबीस ज्यादा है जब हमने डाटा रेशियो पे काउंट करा है। एसपी का कितना परसेंट, नौ परसेंट, सीपी के आठ परसेंट से चौबीस ज्यादा है, है कि नहीं है। लेकिन वो कह रहा है कि आपके अकॉर्डिंग तो चौबीस ज्यादा है, लेकिन अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये डाटा है छह, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन ये डाटा कितना है छह, यानी कि एक की वैल्यू यहां से कितनी है, एक बटे चार है, एक बटे चार है। तो हमें क्या बताना है इसमें, हमें क्या बताना है भाई, तो आप बोलोगे सर आपको इसमें सीपी बताना है। तो सीपी, आप सीपी कितना हो जाएगा आपका, तो सीपी इसमें हो जाएगा हमारा कि ये जो हमारा सीपी है इसका आप एक बटे चार निकालेंगे, तो इसका एक बटे चार कितना आएगा बेटा, डेढ़ सौ, कितना आएगा वन, एक वन फाइव जीरो, तो वन फाइव जीरो हमारा इसका एग्जैक्ट राइट आंसर हो जाएगा वन फाइव जीरो, ठीक है। लेकिन अगर आपसे वो पूछता कि आपसे कल को आपसे पूछे हो कि आपको इसका एसपी बताओ, तो एसपी आप क्या बोलोगे, एसपी आप ये बोलोगे इसमें कि इसका एक बटे चार, तो एसपी इसका एक बटे चार कितना हो जाएगा, दो सौ हो जाएगा। तो दो सौ हमारे इस आर्टिकल की क्या हो जाएगी, एसपी हो जाएगी, और वन फिफ्टी हमारे इस आर्टिकल की क्या हो जाएगी, सीपी हो जाएगी। तो इस टाइप के जब आपके पास क्वेश्चन आएंगे तो ये हमारी इसकी क्या होनी चाहिए, अप्रोच होनी चाहिए। समझना आपने बातों को कैसे मैंने आपको बताया, ठीक है। तो ये डबल बार देखो मोस्टली क्या आता है कि सीपी का बीस परसेंट इज इक्वल टू एसपी का पैंतीस परसेंट, तो आपको बताना है कि प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट बताओ। मोस्टली इस, इस पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, लेकिन ये थोड़ा नए टाइप का क्वेश्चन है, तो इसको आपने देखना है कि जब वो दो दो लाइन दे दे कि सीपी का आठ percent is equal to SP का छह परसेंट बराबर है, ठीक है, फिर एसपी का अगर हम नौ परसेंट करेंगे, एसपी का अगर हम नौ परसेंट करेंगे तो सीपी के आठ परसेंट से वो कितना ज्यादा है, छह रुपए ज्यादा है। कितना ज्यादा है, छह रुपए ज्यादा है वो। तो आपको बताना है कि जो है हमारी सीपी क्या होगी, आपसे एसपी पूछ सकता है, ठीक है। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। चलिए, तो ये हमारा ये क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन अगर हम देखें, ये हमारा किसका क्वेश्चन है भाई, ये हमारा जो है आ, ये हमारा ज्योमेट्री का क्वेश्चन है। तो ज्योमेट्री के ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, मैं अभी करवाता हूं आपको ज्योमेट्री का क्वेश्चन। तो ये हमारा क्या है, ज्योमेट्री का क्वेश्चन है। क्या आप किसकी अप्रोच होनी चाहिए कि जो हमारा डिफरेंस है क्या है, एक समकोण त्रिभुज है हमारा, एक समकोण त्रिभुज है हमारा जिसमें हमें दे रखा है एक हमारा राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें ये कह रहा है कि the difference between two acute angle of right angle triangle is pi by six, right. तो ये हमारा आज का लास्ट क्वेश्चन होगा। तो ये हमारा, ये हमारा क्या है, एक राइट एंगल ट्रायंगल है, राइट एंगल ट्रायंगल है हमारा ये। तो राइट एंगल में आप जानते हैं ये एंगल 90 डिग्री होता है, A B and C, right. तो आप मुझे बताओ इनके बीच का जो डिफरेंस है वो पाई बाय सिक्स है। तो पाई बाय सिक्स हमारा क्या होता है बेसिकली, पाई बाय सिक्स ये होता है हमारा एक सौ अस्सी बटे छह। तो एक सौ अस्सी बटे छह का मतलब तीस डिग्री, एक सौ अस्सी बटे छह का मतलब तीस डिग्री। अच्छा, ये वाला एंगल हमारा नब्बे डिग्री का है, ये वाला एंगल हमारा नब्बे डिग्री का है, है कि नहीं है? तो इन दोनों के ये जो हमारे दो कोण बचे हुए हैं इनके बीच का अंतर तीस डिग्री है। यही तो कह रहा है कि ये जो हमारे दो कोण बचे हैं इनके बीच का अंतर तीस डिग्री है। ये कैसे पॉसिबल है? इन दोनों का सम, ट्रायंगल के तीनों एंगल का सम वन एटी डिग्री होता है, एक एंगल हमारा 90 डिग्री है। तो ये जो बचे हुए हमारे दोनों कोण हैं इनके ये हमारे क्या क्या होंगे, क्योंकि इनका अंतर कितना होना चाहिए, इनका अंतर तीस होना चाहिए। तो साठ और तीस होंगे कि नहीं होंगे भाई, साठ और तीस होंगे कि नहीं होंगे, सीधी सी बात है। तो आप मुझे एक बात बताओ, आप मुझे एक बात बताओ कि ये तीस के सामने हमारा क्या होता है, परपेंडिकुलर वन टेन थर्टी जानते हैं ना आप, टेन थर्टी, टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू हमारा कितना होता है, वन बाई रूट थ्री। तो ये हमारा परपेंडिकुलर होता है, ये हमारा बेस होता है और ये हमारा हाइपोटेनियस होता है। पाइथागोरस थ्योरम लगा के आप देख सकते हैं। तो उसने हमसे पूछा था कि सम्मुख भुजाओं का अनुपात, यानी कि वन रूट थ्री हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा इसका बेहतरीन अप्रोच था। इस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, लैंग्वेज बना के दे सकता है। तो ये आज की हमारी क्वांट की कुछ बेहतरीन क्वेश्चन मैंने आपको एग्जाम ओरिएंटेड कराए हैं। ये हमारा कोर्स है, इसमें आप इनरोल कर सकते हैं, एकदम सारी चीजें आपको इसमें वेल सिक्वेंशियल ऑर्डर में प्रोवाइड की जाती हैं। तो इसके बाद हमारे रीजनिंग के computer के एक्सपर्ट आएंगे अश्विनी सर, वो आपको कुछ एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन कराएंगे। जरूर आपने जुड़े रहना है और पूरा वीडियो लास्ट तक जरूर देखना है। तो अब अश्विनी सर आएंगे, आपको कुछ computer के क्वेश्चन कराएंगे। तो over to you Ashwini sir.
So hello hello everyone, welcome back. तो ये हमारा आज सेकंड सेशन होने वाला है इसका, है ना। 400 computer के जो 400 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज है हमारी, जिसमें हम क्वांट्स और computer को मिक्स करा के आपको, आपको पढ़ा रहे हैं। एक के बाद एक सेशन आपका चल रहा है। लास्ट टाइम भी ऐसे ही हुआ था, वीडियो आप, आपके आपने पहले मैथ्स पढ़ा था, फिर अभी आप computer पढ़ेंगे और आज भी आप ऐसे करने वाले हैं। अभी आपने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस किए जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं अपने क्वांट्स के, और अभी हम पढ़ने वाले हैं 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन computer के, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं इस कोर्स के बारे में। आपको ऑलरेडी विपिन सर जो है वो बता चुके हैं, है ना। ये हमारा cgl tier 2 का कॉम्प्रिहेंसिव कोर्स है। ये इसका प्राइस है यहाँ पर, इसमें आपको चैप्टर टेस्ट देने वाले हैं, सेक्शन टेस्ट देने वाले हैं, वीडियोस हैं, स्टडी नोट्स हैं और सीसीक्यूज तीन सौ, तीन सौ से ज्यादा हमारे पास यहाँ पर वीडियो हैं। computer, computer नॉलेज के बेस पर कुछ जो क्वेश्चंस हैं वो हैं यहाँ पर, और न्यूली एडेड सब्जेक्ट्स पर computer है तो इसके ऊपर भी थोड़ा फोकस यहाँ पर जो है वो किया गया है, ठीक है। तो चलिए फिर इसको स्टार्ट करते हैं हम यहाँ। ये देखिए, ये है हमारा, ओके चलिए इसको जरा देख लेते हैं पीडीएफ में। चलिए तो स्टार्ट करते हैं हम अपने कुछ computer के क्वेश्चन से। फाइन, पहला क्वेश्चन आपके पास, in hypertext markup language HTML tags consist of keywords enclosed within. तो यहाँ पर आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि एचटीएमएल की जो लैंग्वेज होती है आपकी हाइपर, जो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज की जो, जो टैग होता है उसमें जो आपके कीवर्ड्स हैं, जो आप कोडिंग करते हैं, जो वर्ड्स लिखते हैं, वो आप किस ब्रैकेट में या किस टैग्स के अंदर आप जो लिखते हैं, तो वो ये मिडिल ब्रैकेट जो होता है वो ये क्लोज्ड या फिर ये मीडियम या फिर ये लार्ज, ये कुछ हमारे पास चार तरह के टैग्स होते हैं। ये कुछ हमारे पास ये है जिनमें हम, जिनमें हम अपने कीवर्ड्स को एनक्लोज करते हैं। तो क्या है इसका सही आंसर? इसका आंसर होगा जो ये टैग होता है इसी के अंदर आपके जो कोडिंग है, आपके जो वर्ड्स हैं, तब जब आप अपनी वेबसाइट पर काम करते हैं तो इसी के अंदर अपनी कोडिंग को लिखते हैं, ठीक है। चलिए, the capacity of a CPU is measured in, तो जो सीपीयू की जो कैपेसिटी है वो किस चीज में मेजर होती है उसको हम देख लेते हैं। वो होती है आपकी एमआईपीएस में, ठीक है। एमआईपीएस में आपकी सीपीयू की जो कैपेसिटी है जो है वो मेजर होती है। और यहाँ पर डीपीआई क्या है, इसका मतलब होता है डॉट्स पर इंच। ये आपका प्रिंटर का जो, जो आपका रेजोल्यूशन है ये उसको बताता है। ये होता है आपका पेजेस पर इंच, ठीक है। ये आपका कोई कुछ नहीं, कुछ नहीं होता, सॉरी, ठीक है, ये पीपीआई नहीं होता, मैंने आपको गलत बता दिया, वो आपका पीपीएम होता है, ठीक है। पेजेस पर मिनट जो होता है वो होता है आपका, ठीक है, और ये आपकी रैम की मेमोरी होती है। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या था, कैपेसिटी ऑफ सीपीयू किसमें मेजर होती है, आपकी एमआईपीएस के अंदर जो आपकी वो मेजर होती है। Next, software such as Explorer and Firefox are referred to as, जो आपके सॉफ्टवेयर है जैसे कि, जैसे कि एक्सप्लोरर है फिर फायरफॉक्स है, इनको किस तरह का सॉफ्टवेयर जो है वो बोला जाता है, है ना। तो ये सिस्टम सॉफ्टवेयर है, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है, या फिर ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो क्या होता है ये, देखिए सॉफ्टवेयर हमारे पास दो तरह के होते हैं, एक होता है हमारे पास, एक होता है हमारे पास, अ, सिस्टम सॉफ्टवेयर, एक होता है हमारे पास एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, फाइन, है ना। तो जो सॉफ्टवेयर आपका पूरे सिस्टम पे रन करता है, जिसकी वजह से आपका पूरा सिस्टम काम करता है, वो आपका होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर। सपोज अगर मोबाइल फोन है तो आपके, आपके पूरे मोबाइल फोन की जो फंक्शनिंग है वो कैसे काम करेगी, उसको कौन बताएगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर उसको जो है बताएगा, ठीक है। और ऐसे ही जो एक पर्टिकुलर आपकी जो एप्लीकेशन होती है, चाहे वो एमएस वर्ड हो, चाहे कोई ब्राउजर हो, चाहे बट मतलब कहने का मतलब यह है कि जो वो सॉफ्टवेयर सिर्फ एक पर्टिकुलर एप्लीकेशन पर ही काम करेगा, उसका पूरे सिस्टम से कोई मतलब नहीं होता। तो उसका आंसर यहाँ पर क्या है हमारे पास, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर इसका सही आंसर होगा, ठीक है। Next, in a simplex channel flow of data is, जो आपका सिंप्लेक्स चैनल जो होता है उसके अंदर फ्लो, डेटा का फ्लो किस तरह से होता है, यूनिडायरेक्शनल, बाई डायरेक्शनल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर है always in one direction, always in both direction, in both direction but one at a time, या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो सिंप्लेक्स चैनल में क्या होता है, जो आपका फ्लो है, जो आपका डेटा फ्लो करता है वो एक ही डायरेक्शन में जाता है, सामने वाला उसको सुन नहीं पा, मतलब सामने वाला उस पर रिएक्ट नहीं कर पाएगा। जैसे कि आप रेडियो सुन रहे हैं ना, रेडियो पर आपको सिर्फ आवाज आती है, आप उसको सुनते हैं, देखते हैं, और मतलब आप उसको सुनते हैं, ऑब्जर्व करते हैं चीजों को, बट आप कुछ रिप्लाई नहीं कर पाते, तो दैट इज वन डायरेक्शनल। एक होता है हमारे पास डुप्लेक्स और एक होता है हाफ डुप्लेक्स, मतलब या फिर उसको बोलेंगे हम सेमी डुप्लेक्स। तो उसमें क्या होता है, जब आप बात तो कर पाए, मतलब आप एक दूसरे को रिप्लाई तो कर पाए, लेकिन सेम टाइम पे ना कर पाए। जैसे कि आपका होता है वॉकी टॉकी, ठीक है, आपका होता है वॉकी टॉकी, तो वॉकी टॉकी में आपको क्या करना पड़ता है, आप उसमें क्या करते हैं, आप एक बार बोलेंगे, ओवर एंड आउट करेंगे, फिर मतलब ऐसा आपने मूवीज में देखा होगा कि Charlie speaking over and out, फिर सामने वाला कुछ बोलता है बट सेम टाइम पर जवाब नहीं होता। और थर्ड होता है आपका जो आपका फाइनल होता है, उसमें क्या होता है, जैसे आप फोन पर बात कर रहे हैं, कम्युनिकेशन का जो रिप्लाई है, जो रिस्पॉन्स टाइम है वो जीरो होता है, एकदम जो है चीजें आपकी क्या हो सकती है वहां पर बातें हो सकती हैं। जैसे अभी मैं आपसे बात करना चाह रहा हूं तो ये हमारा एक सिंप्लेक्स मोड है, क्योंकि मैं यहाँ पर सिर्फ आप सिर्फ मेरी बात सुन सकते हैं, आप मुझे वापस जवाब नहीं दे सकते। आप लिख सकते हैं कमेंट में, बट कम्युनिकेशन जैसे मैं कर रहा हूं वैसे सेम कम्युनिकेशन आप मुझसे नहीं कर पाएंगे। तो ये होता है हमारा simplex, that is always in one direction. Fine. Next है शॉर्टकट की क्या होती है, टर्मिनेट एन एप्लीकेशन टास्क और to reboot the operating system. आपके ऑपरेटिंग सिस्टम को रिबूट करने के लिए या फिर एक टास्क को, एक एप्लीकेशन को टर्मिनेट करने के लिए, बंद करने के लिए, वो होती है आपकी ऑल्ट कंट्रोल डिलीट, ठीक है, ऑल्ट कंट्रोल डिलीट होती है।
Which of the following extension is not an audio extension? इसमें से कौन सा एक ऑडियो का एक्सटेंशन नहीं है, ठीक है। आप जो सुनने के लिए चीजें आपके लिए काम आती हैं तो वो ये नहीं है। तो W M A dot M P three dot M P A dot A V I, तो ए वी आई जो है ये हमारा विजुअल्स के लिए काम आता है, वीडियो के लिए काम आता है, और बाकी तीनों जो है हमारे ये एम पी थ्री या फिर साउंड के लिए होते हैं। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा हमारे पास, dot A V I. Next, which printer is use limited to one और अ फ्यू फॉन्ट्स, मतलब कौन सा प्रिंटर है जिसकी लिमिटेशंस जो है, जो सिर्फ खाली एक या दो फॉन्ट्स पर ही काम कर सकता है। इसका आंसर होगा हमारे पास डॉट मैट्रिक्स। जैसे कि कुछ प्रिंटर होते हैं आपके जो सिर्फ कैरेक्टर पर काम करते हैं, कुछ प्रिंटर होते हैं जो आपके लाइन पर काम करते हैं, तो एक या दो फॉन्ट पर काम करने वाले आपके कैरेक्टर प्रिंटर होते हैं, और डॉट मैट्रिक्स उसका क्या है यहाँ पर आपके पास एक, एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो next, the parameter through which 16 distinct values can be represented is known as. 16 values एक बार में आप किससे रिप्रेजेंट कर सकते हैं पैरामीटर से, तो उसको बोलता है आपका, ठीक है, वर्ड होता है आपका वो। Next, what is the shortcut key to find and replace options in Excel. अगर आप एक्सेल में काम कर रहे हैं और आपको कोई चीज फाइंड एंड रिप्लेस करनी है, मतलब आपको आपसे कुछ गलती, आप कुछ काम कर रहे हैं एक्सेल में, आपसे कहीं पर कोई मिस्टेक हो गई, सपोज आपने 1 लिखना था, 1 की जगह आपने 10 लिख दिया और आपने 10-12 पेज पर काम कर लिया और सेम मिस्टेक आपने कर दी है। अब आप क्या करेंगे, आपको वो चीज फाइंड करनी है, उसको रिप्लेस करना है। तो एक्सेल के अंदर आप क्या करेंगे, आप कंट्रोल प्लस एफ करेंगे, ठीक है। आप जैसे इसको प्रेस करेंगे ऐसे एक बॉक्स आपके सामने ओपन होकर आएगा, यहाँ पर होगा उसको फाइंड करने के लिए, यहाँ होगा उसको रिप्लेस करने के लिए। 1 को रिप्लेस करना है 10 से, यहाँ रिप्लेस कर देंगे इसको, तो पूरे सिस्टम, पूरे उस एक्सेल की शीट में 1 की जगह वहां पर 10 पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से चीजें जो, जो है वो होती हैं। वर्ड में आपको अगर वो सेम काम करना हो तो आप करते हैं कंट्रोल प्लस एच, ठीक है, कंट्रोल प्लस एच करेंगे आप, तो वहां पर आप उसको क्या कर सकते हैं, फाइंड एंड रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। चलिए next question, in which generation of computer microprocessor was introduce. अब माइक्रो प्रोसेसर जो है वो किस जनरेशन में उसको इंट्रोड्यूस किया गया था, उसको इंट्रोड्यूस किया गया था फर्स्ट जनरेशन में, सेकंड जनरेशन में, थर्ड जनरेशन में या फिर फोर्थ जनरेशन में। उसका सही आंसर है हमारे पास यहाँ फोर्थ जनरेशन में, ठीक है। फोर्थ जनरेशन में हमारा माइक्रो प्रोसेसर जो है उसको इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। Next, A browser can retrieve, retrieve and run an HTML file that has embedded address of. तो एक ब्राउजर कौन सी फाइल को रिट्रीव कर सकता है और ठीक है और उसको रन कर सकता है जिसमें एक एड्रेस छुपा हुआ हो, तो वो होता है हमारा एप्लेट्स। क्या बोलते हैं उसको? उसको बोलते हैं हम applets. Fine.
चलिए नेक्स्ट W3C। अब W3C इसमें से किसका फुल फॉर्म है तो उसको हम यहाँ पर देख लेते हैं। World wide web web consort consortium, world wide web community, world wide website consortium या फिर वर्ल्ड वाइड वेबसाइट कम्युनिटी। इसका आंसर है W3C world wide web consortium. ठीक है, चलिए next, the symbols used in an assembly language are. आपकी जो असेंबली लैंग्वेज होती है उसमें हम कौन कौन से सिंबल जो है, किस तरह के सिंबल्स में हम यूज करते हैं, क्या उसमें कोड्स यूज होते हैं, क्या उसमें निमोनिक्स यूज होते हैं, क्या उसमें असेंबलर यूज होता है, या फिर उसमें ऑल ऑफ the above use होते हैं। तो उसका सही आंसर यहाँ पर क्या है, निमोनिक्स जो है वो उसमें बिल्कुल सही जो है वो यूज होते हैं। ठीक है, चलिए next, an HTTP request contains dash parts. HTTP की जो रिक्वेस्ट है मतलब हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल जो होती है उसमें कितने रिक्वेस्ट होती हैं, उसमें हमारे पास होती हैं तीन रिक्वेस्ट। ठीक है, how many, तीन तरह की उसमें क्या होती है, रिक्वेस्ट होती है। ठीक, चलिए next, which of the following is not a type of database. इसमें से कौन सा एक डेटाबेस का टाइप नहीं है, हायरार्किकल, नेटवर्क, डिस्ट्रीब्यूटेड, डिसेंट्रलाइज्ड। तो कौन सा इसमें से डेटा टाइप, डेटाबेस का टाइप नहीं है? इसका सही आंसर होगा हमारे पास डिस्ट्रीब्यूटेड। तो हायरार्किकल भी एक डेटाबेस है, नेटवर्क का भी डेटाबेस है, बस एक डिस्ट्रीब्यूटेड है जो एक डेटाबेस जहां पर हमारे पास नहीं होता। Next, a malicious code hidden inside a seemingly harmless piece of code. ठीक है, क्या क्या पूछा आपसे यहाँ पर, एक मलिशियस कोड जो आपके सिस्टम को दिक्कत पहुंचाए, प्रॉब्लम पहुंचाए, और वो हिडन होता है किसमें, इसको लगता है कि वो हार्मलेस होगा। ठीक है, वो अपने आपको ये शो करेगा कि वो हार्मलेस है, उसके, उससे आपके सिस्टम को कोई भी प्रॉब्लम जो है वो नहीं होने वाली है, उससे आपको लगेगा कि वो हार्मलेस है। तो वॉर्म है, बॉम्ब है, ट्रोजन हॉर्स है या फिर वायरस है। तो उसमें क्या होगा आपका सही आंसर, वो होता है आपका ट्रोजन हॉर्स। ठीक है, जब आप सिस्टम पे अपने काम कर रहे होते हैं, ये आपको ये शो करेगा कि ये वेबसाइट जो है आपको, आपको इस लिंक पर लेके जाएगी, आपको इस, ये कूपन्स हैं आपके लिए, मतलब वो कुछ भी आपको लालच देगा, वो ये दिखाएगा आपको कि ये वेबसाइट बिल्कुल सेफ है, बट वो ऐसा होती नहीं है, वो आपको मतलब लालच देता है। ठीक है, तो उस तरह के जो आपके वायरस है उनको हम बोलते हैं ट्रोजन हॉर्स, उनको बोला जाता है। ठीक है, चलिए, in a wifi security which of the following protocol is more used. ठीक है, वाईफाई सिक्योरिटी के अंदर कौन सा प्रोटोकॉल जो यूज होता है, वो होता है आपका WPA2। ठीक है, WPA2 protocol जो आपके वाईफाई सिक्योरिटी के अंदर मोस्टली यूज होता है। Next, which of the following is a popular programming language for developing multimedia web pages, websites and web based application. ठीक है, इसमें से कौन सा ऐसा प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जो आपको मल्टीमीडिया वेब पेज, वेबसाइट्स और जो आपकी वेब बेस्ड एप्लीकेशन जो होती है उसको बनाने के लिए काम आता है? इसका सही आंसर है हमारे पास जावा। तो जावा जो लैंग्वेज होती है वो बेसिकली आपकी एचटीएमएल पर काम करती है। ठीक है, चलिए Next, in SQL that is structured query language, कहाँ होती है लैंग्वेज यूज? डीबीएमएस के अंदर, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर जो लैंग्वेज यूज होती है उसको हम एसक्यूएल बोलते हैं, स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज बोलते हैं उसको। आगे देखते हैं, which command is used to changes data in table. तो आपके अगर टेबल में कुछ डेटा को चेंज करना है आपको, तो कौन सी कमांड आप उसमें करोगे? आप करोगे उसमें अपडेट को यूज, ठीक है। अपडेट जो है इसका सही आंसर यहाँ पर होगा, अपडेट कमांड। तो लास्ट क्वेश्चन है आपका, which type of operating system is important for self relocation, ठीक है। अगर आपको सेल्फ रिलोकेट करना है चीजों को तो कौन सा जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो बेस्ट होता है? वो होता है आपका टाइम शेयरिंग एलोकेशन, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर, तो ये हम हमारा कोर्स है, ठीक है, इसके बारे में हम आपको पहले बता चुके हैं, ठीक। 2 मार्च से आपका एग्जाम शेड्यूल्ड है, आप जाइए हमारी वेबसाइट पर, हमारे कोर्स को एक बार देखिए, उसमें आपको मॉक टेस्ट मिलने वाले हैं, ठीक है। 7 मॉक टेस्ट आपको मेंस के लेवल के मिलेंगे, जो आपकी तैयारी को बहुत ज्यादा बूस्ट अप कर देंगे, ठीक है। तो यही था हमारे आज के, आज के इस सेशन में, ठीक। क्वांट्स प्लस computer, कुछ क्वेश्चन यहाँ पर हमने आपको computer, अ, मैथ से कराए, क्वांट से कराए, और 20 क्वेश्चन मैंने आपको यहाँ पर computer कराए हैं। ये सेशन आपका चलता रहेगा जब तक आपका एग्जाम नहीं होगा, तो, तो इन सेशन को जरूर देखिए। इस चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो please do subscribe this channel, okay. तो मिलते हैं फिर एक नेक्स्ट वीडियो में। कल हमारा वही शेड्यूल है, कल हमारी इंग्लिश की और जीए की सीरीज आएगी और परसों फिर से, तो यही हमारा ऑल्टरनेट डेज पर ऐसे ही चलता रहेगा, ठीक है। तो एग्जाम तक आपको यही हम 400-500 क्वेश्चन देखिए, ठीक है, 400 क्वेश्चन आपको यहाँ से मिल रहे हैं, 400 से मिल रहे हैं, लगभग लगभग 800 क्वेश्चन आपको मिल रहे हैं इस सीरीज से। आप जाइए एग्जाम से पहले इनको जरूर देखिए, computer और जीके के लिए तो बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल आपकी चीज, आपकी चीजें होने वाली है, ठीक है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए if you have, if you have not subscribed the channel please do subscribe, subscribe it, और नीचे हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक भी है, आप उसको भी जाके फॉलो कर सकते हैं। तब तक के लिए थैंक यू।